हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। दो SAINIK SCHOOL से टीचर vacancy के नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं। SALARY की यदि हम बात करें तो SAINIK SCHOOL में जो SALARY है हर स्कूल की अलग-अलग रहती है, अलग-अलग पोस्ट में। जहां हम केंद्रीय विद्यालय की बात करते हैं तो फिक्स्ड SALARY रहती है पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी की। आप कहीं से भी जो है आवेदन करें किसी भी केंद्रीय विद्यालय में। लेकिन SAINIK SCHOOL जो है वो सभी जगह अलग-अलग SALARY है पोस्ट वाइज। तो दोनों ही नोटिफिकेशन जो है वो अच्छे से देखेंगे। SALARY काफ़ी अच्छी जो है इसमें रहती है। 44,900 से लेकर 47,600 तक SALARY रहेगी। दूसरे नोटिफिकेशन में 35,000 से अधिक SALARY रहेगी। इसके साथ में जो है SAINIK SCHOOL आवासीय विद्यालय हैं तो फ्री RESIDENCE और साथ में FOOD भी जो है अवेलेबल यहाँ पर टीचर्स को करवाया जाता है। ठीक है, सभी विषयों में vacancy आई हुई है, सभी राज्यों के कैंडिडेट यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। last date जो है वो दोनों नोटिफिकेशन में देखेंगे। इसके साथ में दोनों ही जो है अलग-अलग राज्यों से vacancy है। एज क्राइटेरिया चेक करेंगे। साथ में जो है सब्जेक्ट वाइज क्या क्वालिफिकेशन मांग रहे हैं और कैसे अप्लाई करना है। तो चलिए ऑफिशियल वेबसाइट पर चलेंगे दोनों ही SAINIK SCHOOL की। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि SAINIK SCHOOL गोलपारा से vacancy है और दूसरा जो है नोटिफिकेशन SAINIK SCHOOL Balachadi से vacancy है। ठीक है, अब एक एक करके दोनों ही स्कूलों को देख लेते हैं। सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट SAINIK SCHOOL Balachadi की, इसी को देख लेंगे। इसमें जो है लेटेस्ट news पर यहाँ आपको लेफ्ट साइड में vacancy सेक्शन नज़र आएगा, इस पर क्लिक करेंगे, ये पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ सबसे ऊपर दिया हुआ है application form and more details for following post, click here. विज्ञापन जो है इसमें हम पढ़ सकेंगे। और vacancy जो है यहाँ पर आपको दिख भी रही है कि किस पोस्ट में कितनी vacancy है। तो इसमें स्कूल मेडिकल ऑफिसर की एक vacancy आई हुई है, physical training instructor cum matron female candidate के लिए एक vacancy है, पीजीटी फिजिक्स में एक vacancy है, टीजीटी हिंदी में एक vacancy और टीजीटी मैथ्स में एक vacancy है। SALARY काफ़ी अच्छी है। चलिए मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ इसको ओपन करके। तो देखें SAINIK SCHOOL Balachadi जामनगर गुजरात में है और इसमें जो है बाहरी राज्य के कैंडिडेट, गुजरात राज्य से बाहर के जो कैंडिडेट हैं वो भी जो है फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। Under SAINIK SCHOOL society, ministry of defence, government of India के तहत जो है ये स्कूल चलाए जाते हैं। स्कूल मेडिकल ऑफिसर की जो एक vacancy है तो इसमें जो है उम्र 21 से 50 वर्ष है, 47,600 पर मंथ जो है इसमें SALARY रहेगी। और आप देखिए rent free accommodation and free essential furniture.
सब सुविधाएँ रहती हैं। क्वालिफिकेशन जो है स्कूल मेडिकल ऑफिसर के लिए एमबीबीएस डिग्री मांगी गई है। नेक्स्ट देखें physical train, training instructor cum matron की, जो इसमें फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकती हैं, एक पोस्ट है। 21 से 35 वर्ष इसमें उम्र है, बीस हज़ार पर मंथ जो है इसमें SALARY है, बाकी सभी सुविधाएँ हैं ही, खाना रहना फ्री। क्वालिफिकेशन बीपीएड जो है इसमें मांगा गया है और साथ में जो है वीपीएड जो है मांगा गया है इसमें बैचलर ऑफ फिजिकल एजुकेशन या फिर तीन साल का ग्रेजुएशन के साथ में अगर आपने डिप्लोमा किया है फिजिकल एजुकेशन में तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, किसी में भी कोई अनुभव नहीं मांग रहे हैं। पीजीटी फिजिक्स में एक vacancy है, forty seven thousand per month salary है। इसमें जो है एमएससी एमएड, एमएससी एमएड वाले अप्लाई कर सकते हैं, एमएससी बीएड वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, अनुभव किसी में नहीं मांग रहे। टीजीटी हिंदी के लिए एक पोस्ट है, 21 से 35 वर्ष, पीजीटी के लिए 21 से 40 वर्ष थी उम्र और टीजीटी हिंदी के लिए 21 से 35 है। वहीं टीजीटी मैथ्स के लिए भी जो है 21 से 35 आयु सीमा है, 44,900 SALARY है। टीजीटी के लिए अप्लाई करेंगे तो ग्रेजुएशन और बीएड आपका होना चाहिए। ग्रेजुएशन में 50% मार्क्स मांग रहे हैं, साथ में सी टेट या फिर आपके राज्य का टेट क्वालिफाई होना चाहिए। आप किसी भी राज्य से बिलोंग करते हैं, आपने आपके राज्य का टेट क्लियर किया है या सी टेट क्लियर किया है तो आप यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट जो vacancy है SAINIK SCHOOL GOALPARA, इसमें जो है नोटिफिकेशन आपको यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ vacancy सेक्शन नजर आ रहा है, इस पर क्लिक करना है और मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें समझाती जाती हूँ ताकि आप लोग कोई भी मिस्टेक ना करें। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाता है, उस पर क्लिक करके आप लोग जो है जैसे स्टेप बाय स्टेप जो है कैसे एडवर्टीजमेंट देखना है, कैसे एप्लीकेशन फॉर्म जो है डाउनलोड करना है, कैसे अप्लाई करना है, सारी चीज़ें समझें। यहाँ पर जो vacancy आई है academic and administrative post contract base पर है। Click here for download. पहले जो है परमानेंट vacancy आती थी, बट इस साल से जो है जितने भी SAINIK SCHOOL हैं सभी से कॉन्ट्रैक्ट बेस पर vacancy आ रही है। कुछ एक स्कूल रहेंगे जहां पर रेगुलर बेस पर vacancy जारी की गई है। इसमें last date पहले ही दे दी गई है। last date जो है receipt of application at SAINIK SCHOOL GOALPARA on 22 July 2024, ठीक है, last date जो है आपने ध्यान में रख ली। अब देख लें पीजीटी मैथ्स में एक vacancy, टीजीटी इंग्लिश में, टीजीटी सोशल साइंस में एक एक vacancy है और सामान्य वर्ग इसके अंतर्गत जो है अगर सामान्य वर्ग की vacancy है तो कोई भी जो है इसमें आवेदन कर सकते हैं। कंप्यूटर टीचर और ट्रेनर की vacancy है, ये भी अनरिजर्व कैटेगरी के लिए। क्राफ्ट एंड वर्कशॉप इंस्ट्रक्टर की एक vacancy, बैंड मास्टर की, लैब असिस्टेंट की जिसमें ट्वेल्थ पास कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। फिजिकल एजुकेशन टीचर की vacancy है और एलडीसी की vacancy है, horse riding instructor, mess manager, matron और वार्ड बॉय, ठीक है, सभी अनरिजर्व कैटेगरी के लिए है। मैट्रन और वार्ड बॉय अनरिजर्व और ओबीसी इनके लिए है।
तो अनरिजर्व में कोई भी जो है अप्लाई कर सकते हैं। SAINIK SCHOOL गोलपारा ये कहाँ है? असम में। तो किसी भी राज्य की vacancy के नोटिफिकेशन शिक्षक भर्ती के आते हैं, आप लोगों को मैं वीडियो के माध्यम से ज़रूर बताती हूँ। last date बता दी। अब इसमें क्वालिफिकेशन जो है ये क्या मांग रहे हैं, तो पीजीटी के लिए जो है मास्टर डिग्री आपकी सब्जेक्ट में और बीएड, पीजीटी के लिए 21 से लेकर 40 वर्ष। SALARY जो है यहाँ पर अलग है, जहाँ गुजरात में SALARY काफ़ी अधिक दिखाई दी, यहाँ पर SALARY जो है 35,000 पर मंथ है, बाकी रहना खाना तो है ही। टीजीटी, टीजीटी में जो है यहाँ पर उम्र 21 से 35 वर्ष है, 30,000 SALARY है, plus accommodation and mess. TGT social science की देख लें आप, सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्या कह रहे हैं, तो ग्रेजुएशन दो सब्जेक्ट जो है आपके हिस्ट्री या पॉलिटिकल साइंस या इकोनॉमिक्स, सोशियोलॉजी या फिर geography, इनमें से कोई दो सब्जेक्ट आपके 50% मार्क्स आपके ग्रेजुएशन में, बीएड आपका होना चाहिए और सी टेट या एस टेट आपके राज्य का टेट क्वालिफाई आपका होना चाहिए। दोनों ही vacancy में आप किसी भी राज्य के हैं, आपके राज्य का टेट क्लियर है तो टीजीटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो है देखिए, अ, ये कहा गया है कि जिनकी हायर क्वालिफिकेशन होगी तो उनको प्रेफरेंस मिलेगी, इंग्लिश लैंग्वेज रहेगी, ठीक है, गेम्स या स्पोर्ट्स में उनका जो है कहीं पर भी एक्टिव, एक्टिविटी जो है रही हो, आपके पास जो है, अ, उसका सर्टिफिकेट रहा हो, और कंप्यूटर की जो है आपका सर्टिफिकेट हो आपके पास, या फिर म्यूज़िक में, पब्लिक स्पीकिंग, फाइन आर्ट में, या 2-3 साल का जो है अनुभव आपका इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ाने का रहा हो, ऐसे कैंडिडेट को प्रेफरेंस मिलेगी। इसमें साफ-साफ लिख दिया है, ठीक है। कंप्यूटर टीचर के लिए बीएससी कंप्यूटर साइंस, बीसीए, अ, या बैचलर ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, साथ में जो है आपके पास जो है कंप्यूटर का डिप्लोमा डिग्री जो है वो होना चाहिए। यहाँ पर कंप्यूटर टीचर की जो SALARY है वो 20,000 है। तो मैंने आपको कहा कि केंद्रीय विद्यालय की तरह इसमें जो SALARY है वो बिल्कुल फिक्स नहीं रहती है, इसमें जो है हर स्कूल में अलग-अलग रहती है। क्राफ्ट एंड वर्कशॉप इंस्ट्रक्टर की जो SALARY है वो 25,000 है और इसमें एज 18 से 50 वर्ष है। इसमें जो है केवल मैट्रिकुलेशन मांगा गया है, इससे अधिक आपकी अगर कोई क्वालिफिकेशन है तो और भी अच्छा है। और 2 साल का ट्रेड सर्टिफिकेट इंग्लिश मीडियम मांग रहे हैं, ठीक है। और प्रेफरेंस जो है इसे हायर क्वालिफिकेशन और अनुभवी को देंगे ही। बैंड मास्टर के लिए 18 से 50 वर्ष उम्र है और 25,000 जो है SALARY इसमें है। लैब असिस्टेंट की देखें, साइंस स्ट्रीम से 12th आपने किया है, मिनिमम, मिनिमम क्वालिफिकेशन है ये, और इसमें SALARY 14,000 है। बाकी सभी में जो है एकोमोडेशन और मैथ्स जो है वो इसकी सुविधा तो रहेगी। फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए इसके अंदर जो है 17,000 SALARY है। अब इसमें SALARY जो है वो कम है और इसमें जो है डिप्लोमा आपका फिजिकल एजुकेशन में होना चाहिए। एलडीसी के लिए जो है इसमें matriculation from any recognised board, typing speed जो है आपकी 40 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए, इंग्लिश में ही मांग रहे हैं। Proficiency in computer, M S Word, M S Excel, PowerPoint and internet, ठीक है। तो एम एस ऑफिस का आपको जो है नॉलेज होना चाहिए। 21,000 आपकी SALARY रहेगी एलडीसी के लिए, 18 से 50 वर्ष उम्र है। मैट्रॉन के लिए 14,000 SALARY है, जिसमें 10th पास कैंडिडेट जो है आवेदन कर सकते हैं। वार्ड बॉय के लिए भी जो है 10th पास कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं, 14,000 SALARY है। उसके बाद हॉर्स राइडिंग मैथ्स मैनेजर की जो vacancy है इसमें भी जो है 10th पास और डिप्लोमा डिग्री चाहिए इसके अंदर। आप देख लेते हैं कैसे जो है अप्लाई करना है। तो स्टार्टिंग में मैंने आप लोगों को बता दिया कि ये जो vacancy है SAINIK SCHOOL GOALPARA Assam की, इसमें 22 जुलाई last date है, ये ध्यान रखना है। Selection procedure for PGT, TGT, computer teacher trainer, band master, craft and workshop instructor, lab assistant, physical education teacher की और मैथ्स मैनेजर की। रिटन test होगा, डेमो रहेगा या स्किल test और इंटरव्यू, ठीक है। ये सिलेक्शन प्रोसीजर रहेगा इनका। एलडीसी मैट्रॉन और वार्ड बॉय के लिए भी जो है रिटन test रहेगा और proficiency test. Horse riding instructor के लिए स्किल test और interview. Only shortlisted applicant will be called for selection process. तो जिनको शॉर्टलिस्टेड करेंगे, जिनका फॉर्म जो है बिल्कुल सही से फिल किया हुआ और जो क्वालिफिकेशन कही गई है वो आप पूरा करते हैं तो उनको शॉर्टलिस्टेड करेंगे। हायर क्वालिफिकेशन को जो है इस vacancy में जो है वो बिल्कुल ये बुलाने की कोशिश करते हैं। इंटरव्यू की date जो है वो ईमेल से आप लोगों को बताई जाएगी, तो ईमेल और कॉन्टैक्ट नंबर जो है एप्लीकेशन फॉर्म में ज़रूर डालें। डिमांड ड्राफ्ट जो है इसमें बनाना होगा 300 रुपीज़ का जनरल कैटेगरी एंड 200 रुपीज़ का S C, S T, O B C category, ठीक है। तो ध्यान से फॉर्म अप्लाई करना है। एड्रेस ये रहेगा, अभी एप्लीकेशन फॉर्म दिखा देंगे। प्रिंसिपल SAINIK SCHOOL GOALPARA, ये जो है एड्रेस रहेगा आसाम का, post office Rajpara, district Goalpara, Assam 783133, ये पूरा एड्रेस है, ये पूरा एड्रेस है, ठीक है। डिमांड ड्राफ्ट जो है आपका प्रिंसिपल SAINIK SCHOOL GOALPARA के नाम से बनवाना है। तो ये पूरी इन्फॉर्मेशन और ये लास्ट में जो है एप्लीकेशन फॉर्मेट, ठीक है। अब चलिए दूसरी जो vacancy हमने देखी थी बालाचड़ी की, जो कि गुजरात में है। तो इसमें एप्लीकेशन फॉर्म जो है आपका इसी में मिलेगा। ये हमने देखा था पूरा नोटिफिकेशन। इसमें लिखा है last date जो है एडवर्टीजमेंट जारी हुआ है उसके उसके बाद के 21 दिन तक आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं अप्लाई करना होगा। प्रिंसिपल SAINIK SCHOOL Balachadi Jamnagar 361230। इसमें डिमांड ड्राफ्ट 400 रुपीज़ का आपका बनेगा, ठीक है। साथ में जो है यहाँ लिख रहे हैं सेल्फ एड्रेस्ड एनवलप, ये 30 रुपये का जो है आपका स्टैम्प भी लगेगा। तो दोनों में अलग-अलग डिमांड ड्राफ्ट है। इसमें सभी कैटेगरी, किसी भी कैटेगरी के आप हैं, 400 रुपीज़ आपको इसमें डिमांड ड्राफ्ट बनवाना होगा। इसमें नीचे देखें तो नीचे एप्लीकेशन फॉर्मेट है। तो आपको क्या करना है, अगर आपके सब्जेक्ट है इसमें आप अप्लाई करना चाहते हैं तो सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है। वीडियो के नीचे आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करेंगे, ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएँगे। और जैसे जैसे मैंने आप लोगों को बताया है, जहाँ पर एडवर्टीज़मेंट है वहीं पर आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म मिलेगा। पहले इस विज्ञापन को दोबारा से पढ़ना है, दोबारा से पढ़ने के बाद जो है इस एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड करना है। आपने जितने भी डॉक्यूमेंट हैं आपके एजुकेशनल डॉक्यूमेंट, अगर अनुभव है तो उसको भी साथ में जो है उसकी फ़ोटो कॉपी उसके नीचे साइन करके और एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में लगाना है। डिमांड ड्राफ्ट भी जो है रेडी करके इसके साथ में लगाना है और दिए गए एड्रेस पर भेज देना है, ठीक है। ये दोनों ही में vacancy जो है कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पर है, ध्यान रखें आप, क्योंकि बहुत कम vacancy देखी मैंने इस साल SAINIK SCHOOL में जो कि रेगुलर बेस पर निकाली गई, सभी में जो है कॉन्ट्रैक्चुअल बेस पर ही निकाली गई हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो बिल्कुल आवेदन करें अंतिम date से पहले। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.